आपका अपने चैनल हिंदी ट्रिक्स पर। तो आज के इस वीडियो में हम कंटिन्यू करेंगे साइंस की जो हमारी सीरीज चल रही है टॉप फिफ्टी क्विज, इसका पार्ट नंबर तीन ये होने वाला है, यानी कि सौ क्वेश्चन हम ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं। ये होने वाले हमारे नेक्स्ट एक सौ एक से। तो पहला प्रश्न है आज का, पानी में नमक का घुलना कैसा परिवर्तन होता है? तो ये होता है ध्यान रखना भौतिक परिवर्तन, क्योंकि बाद में नमक और पानी को आप अलग कर सकते हैं, क्योंकि नमक का जो क्वथनांक होता है वो लगभग चौदह सौ डिग्री सेल्सियस होता है और जबकि पानी का सौ डिग्री सेल्सियस। तो अगर आप सौ डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर रखकर गर्म करते हैं नमक और पानी के विलयन को, तो क्या होगा, वहाँ से पानी पानी उड़ जाएगा और नमक नमक उसमें रह जाएगा। जैसे उदाहरण के तौर पर आपने अपना पसीना देखा होगा, जब ब्लैक कपड़ों में पसीना आता है तो पसीना सूख जाता है, यानी पानी सूख जाता है और उस पर सफ़ेद सफ़ेद रह जाता है जो नमक होता है, एन होता है। नेक्स्ट है, धमनी द्वारा कौन सा रक्त प्रवाहित होता है? तो होता है शुद्ध रक्त। ध्यान रखना है धमनियों के द्वारा ये होता है शुद्ध रक्त। नेक्स्ट है, बल का मात्रक क्या होता है? तो बल का मात्रक होता है न्यूटन। ध्यान रखना है, बल का मात्रक न्यूटन। सबसे भारी प्राकृतिक तत्व कौन सा है? तो यह है नाइक। तो देखिए ये क्या होगा, सबसे भारी ये यूरेनियम होगा। सबसे भारी जो प्राकृतिक तत्व है ये यूरेनियम है। मिसप्रिंट यहाँ पर ये हो गया है, नाइक्रोम यहाँ पर लिखा गया है, ये होगा यूरेनियम। नेक्स्ट है, सिराओं द्वारा कौन सा रक्त प्रवाहित होता है? तो होता है अशुद्ध रक्त। अभी मैंने आपको बताया था धमनी द्वारा शुद्ध रक्त और सिराओं द्वारा अशुद्ध रक्त। नेक्स्ट है, प्रकाश वर्ष किसकी इकाई है? तो ये होती है दूरी की। प्रकाश वर्ष किसकी इकाई होती है? दूरी की होती है। नेक्स्ट है, शुद्ध सोना कितने कैरेट का होता है? तो ये होता है चौबीस कैरेट का। शुद्ध सोना यानी कि जो प्योर गोल्ड होता है कितने कैरेट का होता है? चौबीस कैरेट का। नेक्स्ट है, पेट्रोलियम किस प्रकार की चट्टानों में पाया जाता है? तो ये पाया जाता है अवसादी चट्टानों में पेट्रोलियम। नेक्स्ट है, पायरोमीटर का प्रयोग किया जाता है। तो ये किया जाता है उच्च ताप को मापने के लिए, पायरोमीटर का प्रयोग उच्च ताप को मापने के लिए। नेक्स्ट है, मनुष्य का पाचन क्रिया का प्रारंभ कहाँ से होता है? तो ये होता है मुख से, यानी मनुष्य की जो पाचन क्रिया है कहाँ से स्टार्ट हो जाती है? मुख से स्टार्ट जो है ये हो जाती है। नेक्स्ट है, जंग लगने पर लोहे के भार पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो लोहे का भार जो है ये बढ़ जाता है, यानी जैसे ही जंग लगता है लोहे को उसका जो भार है वो इंक्रीज हो जाता है, बढ़ जाता है। नेक्स्ट है, वायुमंडलीय दाब किससे मापा जाता है? तो ये मापा जाता है बैरोमीटर से, वायुमंडलीय दाब को बैरोमीटर। नेक्स्ट है, पौधे के लिए सबसे अच्छा उर्वरक होता है? तो होता है कंपोस्ट। पौधे के लिए जो सबसे अच्छा उर्वरक होता है कौन सा होता है? कंपोस्ट होता है। नेक्स्ट है, भारी जल का सूत्र क्या होता है? तो देखिए भारी जल का सूत्र होता है डी टू ओ, इसका नाम क्या होता है? Deuterium oxide. नेक्स्ट है, स्फिग्मोमैनोमीटर से क्या मापा जाता है? तो इससे मापा जाता है रक्तदाब, यानी कि ब्लड प्रेशर इससे मापा जाता है। नेक्स्ट है, वीसीजी का पूरा नाम क्या होता है? तो इसका नाम होता है वेसिलस कामेटे ग्यूरिन।
नेक्स्ट है, भारी जल का परमाणु भार क्या होता है? तो इसका भारी जल का जो परमाणु भार होता है वो बीस होता है। इसका जो सूत्र होता है डी टू ओ होता है और इसका नाम होता है ड्यूटेरियम ऑक्साइड। नेक्स्ट है, वॉशिंग मशीन किस सिद्धांत पर कार्य करती है? तो ये करती है अपक्रिय, अप, यानी अपकेंद्रण के सिद्धांत पर। वॉशिंग मशीन अपकेंद्रण के सिद्धांत पर कार्य करती है। नेक्स्ट है, शरीर का ताप नियंत्रण होता है तो किसके द्वारा होता है? ये हाइपोथैलेमस के द्वारा होता है। यानी जो हमारी बॉडी टेम्परेचर है, जो शरीर का ताप है, ये हाइपोथैलेमस के द्वारा इसको कंट्रोल किया जाता है। नेक्स्ट है, जल का पीएच मान क्या होता है, कितना होता है? तो होता है सेवन। जल का पीएच मान सात होता है। नेक्स्ट है, पृथ्वी का पलायन वेग कितना होता है? तो पृथ्वी का पलायन वेग होता है ग्यारह पॉइंट दो किलोमीटर प्रति सेकेंड। ध्यान रखना है, ग्यारह पॉइंट दो किलोमीटर प्रति सेकेंड। नेक्स्ट है, प्रकाश का वेग अधिकतम होता है तो कहाँ पर होता है? निर्वात में। यानी प्रकाश का जो वेग होता है वो मैक्सिमम निर्वात में होता है। नेक्स्ट है, आयरन का सबसे प्रचुर स्रोत होता है लोहे का, तो ये होती है हरी सब्जियां, जो हरी पत्तेदार सब्जियां होती हैं, स्पेशली क्या होता है? पालक। नेक्स्ट है, हेलोजन में सबसे अधिक अभिक्रियाशील होता है तो ये फ्लोरीन, और ये हेलोजन में ही नहीं, सारे के सारे आवर्त सारणी में सबसे ज़्यादा क्रियाशील है फ्लोरीन। नेक्स्ट है, वर्षा की जो बूंद होती है किस कारण से गोलाकार होती है? ये होती है पृष्ठ तनाव के कारण, यानी कि सरफेस टेंशन। नेक्स्ट है, किसी वृक्ष की आयु पता की जाती है तो जो उसकी वार्षिक वलय होती है, जब पेड़ को काटा जाता है तो इस इस तरह से उस पर राउंडिंग होती है, तो इनको गिनकर क्या होती है, पेड़ की जो आयु का निर्धारण किया जाता है कि कितने वर्ष की इसकी उम्र थी। नेक्स्ट है, कोई विलयन लाल लिटमस को नीला कर देता है, उसका पीएच मान कितना होगा? तो उसका पीएच मान होगा सात से अधिक, क्योंकि लाल को जो नीला करता है ये करता है क्षार, और क्षार का हमेशा सात से अधिक होता है। नेक्स्ट है, लोहे की सुई पानी में किस सतह पर तैरती है, यानी क्यों तैरती है? ये तैरती है पृष्ठ तनाव के कारण। नेक्स्ट है, आनुवांशिकी का पिता किसे कहा जाता है? ये कहा जाता है ग्रेगर जॉन मेंडल को, आनुवांशिकी का पिता। नेक्स्ट है, भोपाल गैस त्रासदी किस गैस के कारण हुई थी? ये हुई थी मिथाइल आइसोसाइनेट के कारण। नेक्स्ट है, मनुष्य में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? तो होती है छियालीस। देखिए छियालीस या यूं कह सकते हैं कि तेईस जोड़े। नेक्स्ट है, आइसोप्रीन किसका बहुलक होता है? तो ये होता है प्राकृतिक रबर का। आइसोप्रीन प्राकृतिक रबर का एक बहुलक होता है। नेक्स्ट है, किसी तारे का रंग दर्शाता है, क्या दर्शाता है? उसका ताप, यानी किसी तारे का जो रंग है वो किस पे डिपेंड करता है? उसके ताप पर डिपेंड करता है, निर्भर करता है। नेक्स्ट है, लाल रक्त कणिकाओं का जीवन काल कितना होता है? ये होता है एक सौ बीस दिन, ध्यान रखना एक सौ बीस दिन होता है। नेक्स्ट है, एलपीजी किसका मिश्रण है? <clears throat> तो एलपीजी जो मिश्रण होता है होता है ब्यूटेन और प्रोपेन का, ध्यान रखना है। एलपीजी लिक्विड पेट्रोलियम गैस जो घरों के जो सिलेंडर होते हैं उसमें भरी होती है। नेक्स्ट है, अंतरिक्ष यात्री को आकाश कैसा दिखाई देता है? तो दिखाई देता है काला, किसी भी अंतरिक्ष यात्री को आकाश। नेक्स्ट है, कृत्रिम गुर्दा किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो ये करता है अपोहन, यानी कि डायलिसिस के सिद्धांत पर।
नेक्स्ट है, ऑक्टेन संख्या से किसकी गुणता या गुणवत्ता मापी जाती है? तो ये मापी जाती है पेट्रोल की। ध्यान रखना, ऑक्टेन संख्या से किसकी गुणवत्ता मापी जाती है? पेट्रोल की गुणवत्ता मापी जाती है। नेक्स्ट है, सबसे कम तरंग दैर्ध्य वाला प्रकाश कौन सा है? तो ये होता है बैंगनी। सबसे कम तरंग दैर्ध्य किस प्रकाश की होती है? बैंगनी की। सबसे अधिक किसकी होती है? लाल की होती है। नेक्स्ट है, लिटमस किससे प्राप्त होता है? तो होता है लाइकेन से, लिटमस। नेक्स्ट है, डीजल की गुणवत्ता किससे मापी जाती है? तो ये मापी जाती है सीटेन नंबर से। देखिए जो आ, क्या नाम है, पेट्रोल है उसकी ऑक्टेन और डीजल की सीटेन नंबर। नेक्स्ट है, दाढ़ी बनाने के लिए काम में लिया जाता है, लिया जाता है अवतल दर्पण को दाढ़ी बनाने के लिए। नेक्स्ट है, किस पादप का पुष्प सबसे बड़ा होता है? तो ये होता है रेफलेसिया, यानी रेफलेसिया जो पादप होता है इसका जो पुष्प होता है वो सबसे बड़ा होता है। नेक्स्ट है, जल में घुलनशील विटामिन है, तो ये है बी और सी। जल में घुलनशील विटामिन होते हैं कौन से? बी और सी होते हैं। नेक्स्ट है, <clears throat> जल के अंदर हवा का बुलबुला कैसा कार्य करता है? तो करता है अवतल लेंस की तरह। जल के अंदर हवा का बुलबुला अवतल लेंस की भांति। नेक्स्ट है, फूलों के संवर्धन के विज्ञान को क्या कहा जाता है? तो इसको कहा जाता है फ्लोरिकल्चर। क्या कहा जाता है? फ्लोरिकल्चर। नेक्स्ट है, डीडीटी का उपयोग किस रूप में किया जाता है? तो किया जाता है कीटनाशी के रूप में। नेक्स्ट है, सेंटीग्रेड एवं फारेनहाइट तापक्रम समान होते हैं, तो होते हैं चालीस डिग्री पर, यानी चालीस डिग्री पर सेल्सियस और फारेनहाइट दोनों की जो वैल्यू होती है वो बराबर होती है। नेक्स्ट है, पेडोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? तो ये किया जाता है भूमि का, पेडोलॉजी में भूमि का अध्ययन। नेक्स्ट है, मौसमी गुब्बारों में कौन सी गैस भरी जाती है? ये भरी जाती है हीलियम गैस। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हमने पचास क्वेश्चंस को अपने कंप्लीट कर लिया है। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई हो, इसको लाइक, दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। अपना फीडबैक हमें कमेंट कीजिए। Thank you for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।